नमस्कार, जै जिनेंद्र बंधुओं आज हम आए हैं श्रवन बेल गोला भारत के करनाटक राज्य के हासन जिले में स्थित एक जैन नगर है ये एक प्रसिद्ध जैन तीर्थ है श्रवन बेल गोला दो पहाड़ियों विंध्यगिरी और चंद्रगिरी के मध्य स्थित है विंध्यगिरी पर साथ तथा चंद्रगिरी पर 14 जैन मंदिर है चलिए, शुरुवात करते हैं विंध्यगिरी से यहां ये मुख्य द्वार है अंदर आते आपको बड़ा पहाड दिखाई देगा यहां आप देख सकते हो उपर जाने के लिए के लिए स्टेप्स है टोटल 700 सिडिया है चलिए, उपर जाकर आपको भगवान बाहु बली का दर्शन कराते हैं यहां से आप पूरे नगर का दृष्य देख सकते हो और वह चंद्रगिरी है यहां दर्शन होने बाद चंद्रगिरी का दर्शन लेंगे पूरी जानकारी के लिए और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें थोड़ी छड़ाई के बाद आपको यहां पुरातन मंदिर दिखाई देता है अंदर जैन तीर्थंकरोकी की मूर्ती है यहां से उपर भगवान बाहुबली की विशाल मूर्ती है यह मुख्यद्वार है अंदर आते ही आपको भगवान के मुख दर्शन हो जाते है हम पहले परिक्रमा करेंगे फिर अंदर जाएंगे बाहुबली भगवान की प्रतिमा श्रवन बेल गोला का प्रमुख आकर्शन है जिसे देखने बढधी संख्या में लोग आते हैं यह दुनिया की सबसे उची अखंड मूर्ती है जिसकी उचाई 17 मीटर है गोमतेश्वर मूर्ती का निर्मान दसवी शताबदी में गंगावंश के राजा राजमल्न के जनरल चामुन राय द्वारा किया गया था इस प्रतिमा के आधार पर मराठी, तमिल और कंणड में शिला लेख लिखे गए हैं यहां हर 12 साल में एक बार महामस्त का अभिशेक किया जाता है जिस दौरान प्रतिमा को दूध, केसर, घी और दही से अभिशेक किया जाता है 2300 से अधिक वर्षों से श्रवन बेल गोला जैन धर्मावलंबियों का एक प्रमुख केंद्र रहा है यह जैन मतावलंबियों को अपनी संस्कृति, कला और वास्तुकला से आकरशित करता है अगर आपको इस वीडियो में दी जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करे और कमेंट करके बताए और सब्सक्राइब करना न भूलिए जै जिनेंद्र झाल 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 झाल